जी viewers welcome back good healthy morning अब हम बात करेंगे, वैसे तो हम सुबह से ही बात कर रहे हैं रोज़े के बेनिफिट्स पे, जिस पे भी हमने थोड़ा साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी बात की, थोड़े सेल्फ कंट्रोल पे भी बात की, सुबह थोड़ी सी डाइट पे भी बात की थी। अब हम बात करेंगे किन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है, किन चीज़ों से रोज़ा मकरू हो जाता है, मकरू टूटने में क्या फ़र्क है और और क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और इस पर बात करने के लिए हमारे पास है doctor Aziza Anjum. She is a family physician इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम डॉक्टर साहब।
वालेकुम अस्सलाम।
कैसी हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक।
बिल्कुल ठीक ठाक।
रमज़ान मुबारक।
आपको भी बहुत बहुत मुबारक। अच्छा डॉक्टर साहिबा अभी हम बात करें बेनिफिट्स की तो सबसे पहले तो आप आ, हमें इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो बेनिफिट्स हैं रोज़ा रखने के उनको लिस्ट करना शुरू कीजिए।
अच्छा देखिए रोज़ा जो है वो एक ऐसी इबादत है जो पूरी की पूरी फ़िज़िकल हेल्थ से इन्वॉल्व होती है। यानी एक बदनी इबादत है जिसमें हम अपनी अपने जिस्म को ग़िज़ा लेने से रोकते हैं।
हम्म।
ये तो इसका फ़िज़िकल पहलू है लेकिन दूसरा पहलू ये है कि अल्लाह की इताअत के तहत एक टाइम पीरियड में वी कंट्रोल आवर सेल्फ कि ये करना है ये नहीं करना है ये लेना है ये नहीं लेना है। तो इस तरह रोज़े का जो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो ये है कि इंसान अल्लाह की इताअत करता है और अल्लाह के हर वक्त मौजूद होने का उसको एहसास होता है।
हम्म।
और ये एक बहुत बड़ी चीज़ है इंसान के लिए क्योंकि इंसान जब अल्लाह की इताअत करता है तो उसके अंदर एक सुकून एक कामनेस और एक रिलैक्स फील करता है ना वो। तो सबसे बड़ा जो रोज़े का बेनिफिट है वो ये कि इंसान अल्लाह की इताअत अमली तौर पे कर रहा होता है ना प्रैक्टिस करता है।
सही। अच्छा अब डॉक्टर साहब मुझे बताइए कि ये तो एक बेसिक एसेंस हुआ ना एक रोज़े का।
जी, जी।
अच्छा रोज़े के साथ जब हम रोज़ा रखते हैं तो हम सारा वक्त पानी नहीं पीते।
जी।
ठीक है? पानी नहीं पीने से हमारी बॉडी के उस वक्त क्या हमारी बॉडी पे असरात पड़ रहे होते हैं? पड़ भी रहे होते हैं या नहीं पड़ रहे होते?
अच्छा ऐसा है कि देखें रोज़ा दर हकीकत उसमें दो चीज़ें शामिल हैं एक सहरी एक अफ्तार। हम सिर्फ ये रोज़ा सिर्फ ये करता है कि आपका जो पीरियड है लेने का उसको चेंज कर देता है।
हम्म।
आप ग़िज़ा लेते हैं लेकिन लंबे अरसे तक नहीं लेते।
हम्म।
तो अगर आप सहरी अच्छी तरह कर लें जो सहरी लेने का बहुत हुक्म भी है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कहा है कि सहरी किया करो सहरी बाबरकत है। तो अगर अच्छी सहरी की जाए और वाटर इनटेक रात में अच्छा लिया जाए जैसे टेन टू फिफ्टीन लीटर और हमारे पास इतना Ten to fifteen Glasses.
ten to fifteen litre? glasses.
ओके।
यानी एक लीटर के करीब तकरीबन। तो वो, वो जो वक्त होता है रात का उसमें अगर हम पानी ले लें तो दिन में पानी की कमी इस हद तक नहीं जिस्म को होती सिवाय इसके कि गर्मी बहुत हो। अब गर्मी बहुत है तो पानी की कमी को रोकने के लिए ये चाहिए कि हम ज़्यादा धूप में ना निकलें।
मतलब हाँ, बॉडी को, को कूल डाउन करने के लिए हम नहा सकते हैं हम थोड़े ठंडे एनवायरनमेंट में रह सकते हैं।
लेकिन ये कि आजकल का मौसम तो ऐसा है कि फिर भी बेहतर है। बहुत शदीद तो गर्मी नहीं है कि फ़र्क पड़े। लिहाजा 12 और 13 घंटे अगर आप पानी ना लें और बाकी वक्त में पानी ले लें सही मिकदार में तो इतना ज़्यादा हमारी सेहत पे फ़र्क नहीं पड़ता है।
सही। अच्छा मुझे बताएं सहरी करने के क्या फ़वाइद हैं और जो लोग सहरी नहीं करते उनके साथ क्या होता है सारा दिन में? उनकी फिज़ियोलॉजी पे क्या फ़र्क पड़ता है?
असल में देखिए सहरी वो कुव्वत फ़राहम करती है जो आपको दिन भर रोज़ा रखने में मदद देती है ना। नबी करीम सल्लल्लाहु की हदीस है कि दिन को सोकर रात के तहज्जुद के लिए मदद लो और सहरी करके रोज़े में मदद लो। अच्छा सहरी में जो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु की सुन्नत मिलती है वो ये कि ऐसा खाना लेना चाहिए और डॉक्टर्स भी कहते हैं फिजिशियन भी कहते हैं ऐसा खाना लेना चाहिए जो देर तक हज़म हो यानी देर में
देर तक आपके स्टमक में रहे तो आपको भूख का एहसास ना
जिसमें जैसे निशास्ते वाली ग़िज़ाएँ हैं हाँ। और रेशे वाली ग़िज़ाएँ हैं और इसमें बेहतरीन जो सहरी है जो सुन्नत से हमें मिलती है वो खजूर है शोरबे वाला सालन है दूध है पानी है दही है। अगर ये चीज़ें हम प्रॉपर लें तो हमारी इतनी इनटेक हो जाती है फूड की और एनर्जी की और कैलोरीज की कि वो हमारे बाकिया दिन के लिए काफ़ी होती है।
अच्छा मुझे बताएं कि नॉर्मल खाना और सहरी का खाना और इफ्तारी का खाना कैसे डिफरेंट होते हैं? नॉर्मली जो हम खाना खाते हैं वो सहरी और इफ्तारी से कैसे डिफरेंट होता है?
अच्छा देखिए हमारे यहाँ ना जो एक अब ट्रेंड बढ़ता जा रहा है लोग देर से उठते हैं और नाश्ता नहीं करते। यानी मेरी अपनी प्रैक्टिस में मैं देखती हूँ लोग आते हैं और नाश्ता नहीं किए हुए होते। तो अब सारे डॉक्टर्स और ये मेडिसिन कहती है कि नाश्ता लेना बहुत ज़रूरी है सेहत के लिए। आप दिन भर एक मेंटली healthy रहती हैं फिज़िकली healthy रहती हैं और अपनी जो परफॉर्मेंस है वो बेहतर अंदाज में करती हैं।
सही।
तो जब हम सहरी ले लेते हैं तो आपका जो morning मील है वो आपका अच्छा हो जाता है।
सही।
सिर्फ ये कि जो दोपहर का खाना है वो आपका थोड़ा आगे चला जाता है और वो अफ्तार में तब्दील हो जाता है।
जाता है।
थोड़ा सा
तो अगर अब कभी डॉक्टर साहब हम वैसे भी देखें ना हम किसी काम में बिजी हो या किसी तो हमारा खाना ऑटोमेटिकली आगे चला जाता है तब तो हमें इतना फील नहीं होता तो हमें रमज़ान में कितना फील होता है। सही?
असल में फील करने से फील होता है।
फील करने से फील होता है। ये की ना यही तो बात हम सुबह से कर रहे हैं कि हम लोग फील ज्यादा करते हैं और इतना होता नहीं है। हम्म।
अच्छा डॉक्टर साहब, आप मुझे बताइए कि आपने कहा ज़्यादा फाइबर वाली चीज़ें सुबह में खानी चाहिए, तो वो किस तरह की चीज़ें सुबह में खानी चाहिए जिससे हमारे सिस्टम को बेनिफिट पहुँचे?
देखिए, इसमें ना ज़्यादा कहा यह जाता है कि जो बग़ैर छने आटे की रोटी है, जो रेड आटा जो होता है, हाँ, तो वो फ़ायदा मंद है।
हम्म। रेड आटा जो होता है, ठीक है।
और ऐसा सालन जिसके अंदर मतलब शोरबा ज़्यादा पाया जाता हो ना, वो लिक्विड होता है और वो बहुत ही मतलब देर तक रहता है ना। फलियां अगर मुमकिन हो फल खा सकती हैं, हमारे यहाँ फल अफ्तार में खाती हैं, फल सहरी में खाएं ज़्यादा फ़ायदा होगा।
हाँ।
जैसे केला है, केला बहुत फ़ायदा करेगा, खजूर फ़ायदा करता है।
हम्म।
इस तरह की चीज़ें अगर हम सहरी में लें,
ये जल्दी जल्दी डाइजेस्ट नहीं होती हैं चीज़ें?
देर तक डाइजेस्ट होती हैं।
कितने कितनी देर तक सिस्टम में रहती हैं चीज़ें, मतलब हमारे स्टमक में रहती हैं बगैर डाइजेस्ट हुए?
फोर टू सिक्स आवर्स तो मतलब मैदा जो सफ़ेद आटा है उसकी बनिस्बत बग़ैर छने आटा जो है उसकी रोटी देर तक रहती है।
फोर टू सिक्स आवर्स रहती हैं। मतलब अगर आपने सुबह हम्म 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 मतलब अगर सुबह, जिस तरह आजकल हम लोग की सहरी का टाइम है साढ़े चार का, तो अगर चार बजे तक हम लोगों ने खाया तो बारह बजे तक एटलीस्ट स्टमक में रहेगा सब कुछ।
रहता है। और इतनी कुव्वत अल्लाह ने इंसान के अंदर रखी है कि ज़रूरी नहीं है कि हर वक्त ही खाता रहे, मतलब इतनी ताकत और इतनी एनर्जी हो जाती है और इतना ग्लूकोज लेवल होता है कि एक नॉर्मल जो रूटीन लाइफ है वो आप गुजार सकती हैं।
हम्म। हम्म बिल्कुल। और अब अब ये अभी डॉक्टर साहिबा जो हमारे पास सुबह आई थी, उन्होंने भी हमें एक बात यही कही थी कि इंसान तो तीस दिन तक खाए पिए बगैर भी ज़िंदा रह सकता है, तो ये तो सिर्फ तेरह चौदह घंटे हैं मुश्किल से। अच्छा मुझे एक बात बताएं, जो इतनी देर तक हमारा पूरा स्टमक जो होता है, वो स्टमक भी पूरा जीआईटी सिस्टम जो होता है वो खान खाने से खाली रहता है, तो सिस्टम को क्या फ़ायदा पहुँचता है?
सिस्टम को ये फ़ायदा होता है,
क्लेंजिंग होती है, डिटॉक्स होता है, क्या होता है?
जी, इसमें एक फ़ायदा तो ये होता है कि जो डिटॉक्सिंग एजेंट होते हैं वो एक्सक्रीट हो जाते हैं, ठीक है, उसके अंदर जमा नहीं होते।
ठीक है,
देखिए, दर हकीकत जो हम ग़िज़ा लेते हैं, प्रोसेस ये है कि जो भी ग़िज़ा हम लें, ग़िज़ा के जो आप हिस्से कर लें तो कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन, तीनों ग़िज़ा जो है बॉडी में जाकर टूटती है और आखिरकार वो ग्लूकोज मॉलिक्यूल बन जाती है।
सही। हम्म।
तो हमें जो चाहिए होता है और जो हमें चीज़ मिलती है वो ग्लूकोज मिलता है। अच्छा, जब ग्लूकोज ज़्यादा हो जाता है तो वो जाकर जमा होना शुरू हो जाता है और जिसे हम कहते हैं कि मोटापा बढ़ रहा है, और उससे फिर डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन और कोलेस्ट्रॉल, ये सारी चीज़ें इस वजह से होती हैं हम इनटेक ऑफ फूड ज़्यादा ले रहे हैं और मुरक्कन ग़िज़ाएँ ज़्यादा ले रहे हैं।
हम्म। फैट बन गया।
जब हम नहीं लेते ग़िज़ा तो जो हमारे फैट रिजर्वायर्स होते हैं वो टूटते हैं, ब्रेक डाउन होते हैं ना, तो जो आपकी एक्स्ट्रा जमा थी अंदर एनर्जी वो आपकी डिज़ोल्व होती है और वो आपको मिल जाती है।
सही। हम्म। सही, हाँ, एग्जैक्टली। तो इस थोड़ा सा वेट लॉस का भी इसमें एक बेनिफिट हम लोग को मिलता है। सही डॉक्टर साहिबा, वक्त है छोटे से ब्रेक का, हम अपनी बातें कंटिन्यू करेंगे, व्यूअर्स कहीं मत जाएगा, हम अभी आ रहे हैं।